करीब 11,56,000 वोटर्स वाले गोवा में बीते 10 सालों से BJP सत्ता में है। उसके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी होने के बावजूद BJP दूसरी पार्टियों से अभी तक मजबूत नजर आ रही है। BJP को कोई और नहीं बल्कि विपक्ष पार्टियां ही मजबूत स्थिति में लाती दिख रही हैं। दरअसल 18 लाख पॉपुलेशन वाले देश के इस सबसे छोटे राज्य में ममता बनर्जी की टीएमसी और अरविंद केजरीवाल की आप ने पूरी ताकत झोंक दी है। लेकिन इन पार्टियों के गोवा में एक साथ एक्टिव होने से विपक्षी वोट बढ़ते नजर आ रहे हैं। गोवा के सीनियर जर्नलिस्ट किशोर नायक गांवकर के मुताबिक यदि विपक्षी पार्टियां एक साथ BJP को टक्कर देती हैं तो बड़ा नुकसान पहुंचा सकती हैं। अलग अलग लड़ने से वोट बटेंगे, जिससे फायदा BJP को होगा। पार्टी के लिए अच्छी बात यह है कि एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद वो दूसरी पार्टियों से आगे नजर आ रही है, क्योंकि बूथ लेवल तक उसका संगठन बहुत मजबूत है और राज्य से लेकर केंद्र तक में BJP की सरकार है। इसका फायदा पार्टी को मिल रहा है। वहीं अगर आप और टीएमसी के गणित की बात करें तो आपने बीते 5 सालों में ग्राउंड पर काफी काम किया है। केजरीवाल खुद आए दिन गोवा का दौरा कर रहे हैं, लेकिन आपने अभी तक अपना सीएम फेस अनाउंस नहीं किया है। इसके अलावा ममता बनर्जी की टीएमसी कांग्रेस से आए नेताओं के भरोसे है। गोवा के पूर्व सीएम रहे लुइजिनो फलेरियो टीएमसी में शामिल हो चुके हैं, लेकिन उन्हें पार्टी ने सीएम फेस अनाउंस नहीं किया है। टीएमसी को अभी तक कोई भी ऐसा पॉपुलर चेहरा नहीं मिल पाया है जो उसे जिता सके। 2017 के चुनाव में कांग्रेस मजबूत पार्टी के तौर पर उतरी थी, लेकिन इस बार के विधानसभा चुनाव में कांग्रेस का समय पर निर्णय न होना ही सबसे बड़ी परेशानी है। पार्टी सही टाइम पर सही लोगों को टिकट देती है तो उसे फायदा हो सकता है।
शेयर और डाउनलोड करें Dainik Bhaskar ऐप।